आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है कि inert pair effect plays an important role in the case of. तो देखो इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या है, मैं बोल सकती हूँ कि inert pair effect is inertness of s orbital electrons. ठीक है, तो जैसे जैसे हम एक ग्रुप में नीचे मूव करते हैं तो इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से जो उसका लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो ज़्यादा स्टेबल होता रहता है। और होता क्यों है, क्योंकि देखो आपको पता है हमारे ऑर्बिटल्स होते हैं एस पी डी एफ, और एफ तो क्या होता है मैक्सिमम डिफ्यूज्ड, मैक्सिमम डिफ्यूज्ड। तो एक कंसेप्ट होता है हमारा एक स्क्रीनिंग इफेक्ट। क्या होता है कंसेप्ट? स्क्रीनिंग इफेक्ट, जो हमें बताता है कि जो हमारा डिक्रीज हो रहा है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसमें, between the nucleus and the valence electrons, किसके वजह से, due to the inner electrons. और आप देख सकते हैं कि एस इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल का हमारा क्या होता है स्फेरिकल, तो वो न्यूक्लियस को सबसे ज्यादा प्रोटेक्ट करके रखता है। तो सबसे ज्यादा मैक्सिमम स्क्रीनिंग किसमें होती है मेरी, एस में, then P, then D, then F. तो डी और एफ में तो हमारा क्या है, बहुत ही कम हमारा इनर्ट हम स्क्रीनिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। तो मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है कि देखो जैसे ये मेरा न्यूक्लियस है, ठीक है, तो न्यूक्लियस के चारों ओर हमारी डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे शेल्स प्रेजेंट होंगी। तो लेट्स सपोज यहाँ कोई फोर एफ प्रेजेंट है, यहाँ मेरी फाइव डी, यहाँ पे हमारी सिक्स एस। तो क्या होता है कि जैसे जैसे आपको पता है हम दूर मूव करते जा रहे हैं न्यूक्लियस से, तो जो हमारा क्या है रेडियस है वो इंक्रीज होता जाता है, radii keep on increasing. But क्या है जो ये मेरा four F, F orbital present है, इसका स्क्रीनिंग इफेक्ट है, इसका स्क्रीनिंग इफेक्ट मैक्सिमम है, जिसके वजह से ये न्यूक्लियस की अट्रैक्शन को स्क्रीन नहीं कर पाता है और न्यूक्लियस का अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ भी क्या हम देखने को मिलता है हमें अट्रैक्शन, जिसके वजह से इनकी जो अट्रैक्शन है वो मिलती है और रेडियस हमारी एज कंपेयर्ड की जितनी होनी चाहिए इंक्रीज वो उतनी इंक्रीज नहीं होती है, क्योंकि ये पुअर शील्डिंग कर रहे हैं और यहाँ पे न्यूक्लियस की आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन से अट्रैक्शन होती है। ठीक है, तो जहाँ पे जितने ज़्यादा डी एंड एफ इलेक्ट्रॉन्स भरे होंगे उतना ही ज़्यादा हमारा जो इनर्ट पेयर इफेक्ट होगा, इनर्टनेस एस ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन्स की होगी, वो क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो जिसका जितना बड़ा साइज उतना ज़्यादा डी एंड एफ ऑर्बिटल हमें एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। तो अगर आप ये ग्रुप देखें, nitrogen, phosphorus, A S, antimony, bismuth, B I, arsenic, S B, antimony, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे जैसे हम नीचे मूव कर रहे हैं क्या हो रहा है, यहाँ पे D and F orbital present है बिस्मथ में, ठीक है ना, तो उतना ही ज़्यादा हमारा इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या होता रहेगा, सिग्निफिकेंट। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन में गिवन है फॉस्फोरस, सॉरी इसको रिमूव कर देते हैं, एक विजिबल नहीं है, फॉस्फोरस, बिस्मथ, एंटीमनी, आर्सेनिक। तो सबसे ज़्यादा किसमें होगा, बिस्मथ में इनर्ट पेयर इफेक्ट, तो यहाँ पे ये मेरा हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन बी आई, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या हुआ, ये जो हमारे ग्रुप 15 था ये N S two N P three होती है, तो जनरली प्लस थ्री और प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट मिलेगी। तो जो हमारा बिस्मथ है, जो लोअर ऑक्सीडेशन ज़्यादा स्टेबल होगा, तो यहाँ पे प्लस थ्री ज़्यादा स्टेबल रहती है और इनर्ट पेयर किस में ज़्यादा मिलेगा, बिस्मथ में। तो correct answer is option B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।